अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम bootable ड्राइव कैसे बना सकते हैं या फिर Windows 10 की free of cost bootable CD कैसे बना सकते हैं। Bootable सीडी को हम लोग किस लिए यूज़ करते हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जब कभी भी हम किसी भी कंप्यूटर के अंदर या फिर किसी भी लैपटॉप के अंदर विंडोज़ को इंस्टॉल करते हैं तो उसके लिए हमें या तो सीडी की ज़रूरत होती है जो कि bootable होनी चाहिए, या फिर हमें flash drive की ज़रूरत होती है। सीडी चूंकि आपको पता है कि सीडी के अंदर बहुत सारे मसाइल आ सकते हैं, अगर आपका सीडी ड्राइव जो है या फिर आपका जो है डीवीडी ड्राइव जो है वो अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहा है, या फिर अगर आपकी सीडी जो है वो स्क्रैच हो चुकी है तो आप उसको यूज़ नहीं कर सकते। इस वजह से जितने भी आजकल के जो लेटेस्ट कंप्यूटर हैं उसके अंदर सीडी ड्राइव नहीं आता है, हम लोग मोस्टली flash drive को ही यूज़ करते हैं। तो आज मैं बताऊंगा कि हम लोग किस तरीके से फ्री में विंडोज़ को डाउनलोड कर सकते हैं और अपने लिए एक flash drive बना सकते हैं और उससे हम लोग फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने आ जाना है माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे एक टूल्स है जिसे हम लोग डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे हम लोगों ने डाउनलोड नाउ के ऊपर जो है क्लिक कर लेना है। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड हो जाएगी। एप्लीकेशन डाउनलोड होने के बाद हम लोग इसे ओपन कर लेंगे। ये हमारे पास जो एग्रीमेंट है ये ओपन हो गया। इसके बाद हम लोग एग्रीमेंट को अगर आप रीड करना चाहें तो रीड भी कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पे स्ट्रेट अवे इसको जो है एक्सेप्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन आ गए। जो पहला ऑप्शन है वो है अपग्रेड दिस पीसी नाउ. अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपकी जो विंडोज है वो ऑटोमेटिकली अपग्रेड हो जाएगी। जो सेकंड हमारे पास है Create installation media USB, हम लोग जो है सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसको सेलेक्ट करने के बाद हम लोग नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शन आ जाते हैं। जो सबसे पहला ऑप्शन है उसके अंदर हमने लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। जो सेकंड ऑप्शन है हमारे पास उसमें हम लोगों ने Windows 10 को सेलेक्ट करना है, और जो हमारे पास थर्ड ऑप्शन है उसमें हमारे पास 32 बिट या फिर हमारे पास जो है 64 बिट जो है ये हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप हर किस्म के सिस्टम में इसे इंस्टॉल कर सकें तो आप फिर यहाँ पे बोथ को करके सेलेक्ट कर लें। ये सेम ही USB के अंदर दोनों जो है सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद आप लोगों ने इसे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे फिर हमारे पास दो ऑप्शन आ जाते हैं। पहला ऑप्शन हमारे पास आएगा कि USB flash drive. अगर आप लोग डायरेक्टली इसे USB flash drive के अंदर डालना चाहते हैं तो पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करें, मगर मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करें, क्योंकि आज हम लोग सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके इस USB को bootable बनाएंगे। इस वजह से मैं जो है सेकंड वाले ऑप्शन का इस्तेमाल करूंगा। यहाँ पे आप लोगों ने यहाँ पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आप लोगों ने नेक्स्ट कर लेना है और आप लोगों ने इसे कहीं पे भी सेव कर लेना है। यहाँ पे हमारे पास डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। जैसे ये 100% कंप्लीट होगी तो उसके नेक्स्ट प्रोसेस जो है वो मैं आपको बताऊंगा। हमारे पास जो डाउनलोडिंग प्रोसेस था वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमें एक और सॉफ्टवेयर की जरूरत होगी जिसका नाम है पावर आईएसओ। पावर आईएसओ दरअसल एक बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है। इसे हम लोग यूज करते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर आईएसओ फाइल को क्रैक करने के लिए, आईएसओ फाइल बनाने के लिए जिस तरह हम लोग जिप फाइल यूज करते हैं या फिर विनरार यूज करते हैं, सेम उसी टाइप की ये भी एक एप्लीकेशन है। इसके साथ साथ ये हमें एक वर्चुअल डीवीडी रोम या फिर सीडी रोम जो है वो भी बना के देता है। यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है। चूंकि मेरा जो सिस्टम है वो 64 बिट है तो इस वजह से मैं जो सेकंड वाले ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करूंगा। इस पेज की जो लिंक है वो भी ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पे download power ISO version 8.0 को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप इसे इंस्टॉल करें। मैंने ऑलरेडी इसे इंस्टॉल कर लिया है। मैं इसे ओपन करता हूं। ओपन करने के बाद आपके पास इस टाइप की एक एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। इस एप्लीकेशन के बाद आप लोगों ने क्या करना है कि अपनी यूएसबी को जो है अपने सिस्टम के अंदर लगा के रखना है और उसके बाद आपने जाना है टूल्स में। टूल्स में जाने के बाद आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे है create bootable USB drive, इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद ये हमसे सबसे पहले परमिशन पूछेगा कि क्या आप इस एप्लीकेशन को एज ए एडमिनिस्ट्रेटर रन करना चाहते हैं या नहीं। हम लोग इसे एज ए एडमिनिस्ट्रेटर जो है रन करेंगे। उसके बाद हमारे पास ये एप्लीकेशन जो है कुछ इस तरह की ओपन हो जाएगी। सबसे पहले हमें एमएच फाइल लेना होगा जो हम लोगों ने डाउनलोड की थी। यहाँ पे मैं क्लिक करके इसे ब्राउज कर लेता हूँ और Windows 10 चूंकि मैं डाउनलोड कर चुका हूँ उसके ऊपर मुझे डबल क्लिक कर लेना है। हमारी जो Windows 10 की एप्लीकेशन है वो ऑलरेडी यहाँ पे आ गई है। जो सेकंड ऑप्शन हमारे पास आता है वो हमारे पास flash drive का आता है। हम लोगों ने यहाँ से flash drive को सेलेक्ट करना है। चूंकि इस वक्त मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही flash drive है तो इस वजह से यहाँ पे एक शो कर रहा है। अगर मिसाल के तौर पे आपके सिस्टम के अंदर एक से ज्यादा लगी हुई है तो आप लोगों ने उससे सेलेक्ट कर लेना है जिसमें आप लोग इसे इंस्टॉल करना चाहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपने ये करना है कि आपने यहाँ पे आके स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप स्टार्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी जो यूएसबी होगी वो सबसे पहले हमें वार्निंग देगी कि आपके जो USB drive है उसके अंदर जितना भी डेटा है वो तमाम का तमाम फॉर्मेट हो जाएगा या फिर ओवरराइट हो जाएगा। हम लोग इसे ओके कर देंगे। जैसे ही हम लोग इसे ओके करेंगे तो हमारा जो सिस्टम है वो ऑटोमेटिकली यूएसबी बनाना स्टार्ट कर देगा और जितनी भी हमारी bootable विंडोज की एप्लीकेशंस हैं या फिर फाइल्स हैं वो तमाम की तमाम उसमें कॉपी करना शुरू कर देगा। हमारी जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीटली इंस्टॉल हो चुकी है। अब हमारा जो USB drive है यहाँ पे अगर आप देखें तो writing USB drive completed successfully, इसे हम लोग ओके कर लेते हैं। इस एप्लीकेशन को हम लोग यहाँ से क्लोज कर लेते हैं और उसके बाद हम लोग जाएंगे माई कंप्यूटर में। माई कंप्यूटर में जाने के बाद हम लोग यहाँ पे इसे चेक करेंगे कि क्या हमारी जो ड्राइव है वो Windows 10 बन चुकी है या नहीं बनी। यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारी जो flash drive है वो ऑलरेडी Windows 10 की जो है बैकअप बन चुका है और इस यूएसबी के अंदर कुछ जो जगह है वो अभी भी खाली है। इसके अंदर हम लोग मुख्तलिफ किस्म के ड्राइवर्स या फिर मुख्तलिफ किस्म के एप्लीकेशंस या सॉफ्टवेयर वगैरह भी इंस्टॉल करके रख सकते हैं जो कि विंडो इंस्टॉल करने के बाद हमें ज़रूरत होती है। इस तरीके से आप bootable सीडी बना सकते हैं और अपने लिए एक बैकअप के तौर पर इसे रख सकते हैं। जब कभी भी आपको कोई मसला हो आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। ये थी, थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको इससे फायदा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और अपने दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।